हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजना और बेसिकली अभी हमारी चल रही है जॉब सीरीज़ जिसमें हम बात करते हैं home based job के बारे में आप लोगों से। तो आज मैं बात करूंगी पांच home based job की जिसमें विदाउट इन्वेस्टमेंट आप आराम से घर बैठे data entry की Jobs कर सकते हो। हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए अब हम बात करने जा रहे हैं पहली जॉब की जो कि है computer operator की। और अगर हम आगे बढ़ते हुए कंपनी की बात करते हैं तो कंपनी है आर्या टेक्नोलॉजीज़। एक्सपीरियंस की बात करें तो फ्रेशर्स टू थ्री इयर्स है। सैलरी की बात करें तो one lakh eighty thousand to two lakh eighty thousand है पर ईयर। लोकेशन आपकी रहेगी महाराष्ट्र, वैसे आप ओवरऑल स्टेट से अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं। तो ये जहाँ पे कई तरह की Jobs निकाली गई हैं, जैसे कि computer operator, data entry executive, online data entry, data entry operator और data entry ऑफिसर की। ऐसे ही और भी Jobs हैं data entry एग्जीक्यूटिव की। तो फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो ग्रेजुएट हो पोस्ट ग्रेजुएट हो तो भी वो एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। कैंडिडेट्स जो कि इसी लोकेशन के हैं उनको पहले प्रेफरिंग किया जाएगा। उसके बाद आपकी फॉर्म फिलिंग और एड पोस्टिंग आपको आनी चाहिए, उसकी रिक्वायरमेंट है। Online data entry और फॉर्म फिलिंग की Jobs निकली हैं और आपको वेरियस फॉर्च्यून 500 लिस्टेड कंपनीज में काम करना है। दो घंटे आप पर डे देंगे तो आपकी जो है एक्टिविटीज़ जॉब बिजनेस और कॉलेजेस में तो आपका अच्छे से काम हो जाएगा। तो चलिए अब इसी तरह से अब आगे बढ़ते हम जॉब इन्फो की बात करते हैं दोस्तों। तो टीचिंग जो जॉब रोल है वो है टीचिंग इंटर्न फ्रेशर्स। और इंडस्ट्री की बात करें तो आईटी सॉफ्टवेयर जॉब फंक्शन रहेगा आपका teaching, education, IT software products and services. वहीं हम एजुकेशन की बात करें तो ग्रेजुएट जो है, अगर आप ग्रेजुएट हैं या पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो और भी गुड आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट नहीं हैं तो घबराइए मत, ये जॉब टेंथ और ट्वेल्थ पास students के लिए भी निकाली गई है। तो अब आगे बढ़ते हैं हम की Skills की बात करते हैं। तो computer operator करना आना चाहिए आपको, बैक ऑफिस का काम रहेगा, टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए, data entry आप ऑपरेटर रहोगे, एमएस ऑफिस आपका आना चाहिए जिसमें आप एक्सेल और वर्ड आना चाहिए, कंप्यूटर data entry operator आप रहोगे। तो दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं और दूसरी जॉब की तरफ बढ़ते हैं जो कि home based job है सेल्स में। तो चलिए अब बात करते हैं कंपनी की। तो कंपनी है ग्रैटिट्यूड ग्रुप। एक्सपीरियंस की बात करें फ्रेशर्स टू थ्री इयर्स है और लोकेशन आपकी रहेगी गुजरात, कर्नाटका, दिल्ली, चेन्नई, जिसमें आप कंपनी जो है प्रेफर करेगी इन लोगों को ज़्यादा, लेकिन आप ओवरऑल स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ बढ़ें तो इंश्योरेंस सेल्स का आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, अगर नहीं है तो भी ठीक है, आप घर बैठे काम कर सकते हो, आप अप्लाई कर सकते हो। सीवी जो है यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप देख सकते हो उस पर जाके, या फिर आप मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो उसका लिंक देख लिखा है वहाँ पे जाकर के क्लिक करके भी आप वहाँ नंबर देख करके जॉब पे अप्लाई कर सकते हो। तो जॉब इन्फो की तरफ बढ़ते हैं तो जॉब फंक्शन है banks, insurance, financial services, sales, business development, industry भी इंश्योरेंस है।
तो अब आगे बढ़ते हैं एजुकेशन की तरफ। अगर ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो गुड है, लेकिन अगर आप टेंथ ट्वेल्थ पास हैं तो भी आप जॉब को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। तो की स्किल्स की बात करें तो आपको टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए, कंप्यूटर ऑपरेट आपको करना आना चाहिए, आपको एम एस ऑफिस आना चाहिए और data entry आपको करनी आनी चाहिए, क्योंकि ये बैक ऑफिस का आपका सेल्स का काम रहेगा। तो अब हम तीसरी जॉब की बात करेंगे। तो जो वॉइस कॉलिंग की है तीसरी जॉब, जिसको आप घर बैठे कर सकते हो, तो इसमें जो कंपनी है वो है जीनस कंसल्टिंग। एक्सपीरियंस की बात करें तो minimum one year, maximum two years. Salary की बात करें तो टू लाख मिनिमम और maximum three lakh per year. Location आपकी रहेगी महाराष्ट्र। और जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करें तो कंपनी जो है हायर कर रही है वॉइस प्रोसेस के लिए। आप घर पे कर सकते हैं सिर्फ जब तक लॉकडाउन है तब तक, और बाद में आपको ऑफिस जा कर के ही काम करना होगा। आपके पास लैपटॉप होना चाहिए, पीसी होना चाहिए, वाईफाई कनेक्शन होना चाहिए। लेकिन जो लोग जो है घर बैठे काम करना चाहते हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो जैसे कि फ्रेशर्स हैं या जो Job seekers हैं उनके लिए यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि वो पहले घर से काम कर सकते हैं, लॉकडाउन के बाद आप ऑफिस जाके काम करोगे। इंटरव्यू आपका फ़ोन पे होगा और आप जल्द से जल्द ज्वाइन कर सकते हो। जो एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए बस कैंडिडेट की, और नाइट शिफ्ट करने में एलिजिबल हो वो और भी गुड रहेगा अगर आप अप्लाई करना चाहते हो इस जॉब के लिए तो। तो जॉब इन्फो की बात करें तो जो जॉब रोल है वो है कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव का और एसोसिएट नॉन वॉइस का, web customer care executive, associate voice, industry है C R M, call centres, B P O, I T E M S, meets trends. Job function की बात करें तो यहाँ पे operations, customer services, customer telecalling और बैक एंड रहेगा। तो दोस्तों अब आगे बात करते हैं एजुकेशन की। अगर आप ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट हो तो भी अप्लाई करने में एलिजिबल हो, टेंथ ट्वेल्थ पास हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। बेसिकली टेंथ ट्वेल्थ पास इस जॉब को आराम से कर सकते हैं। और की स्किल्स की बात करें तो आपकी कॉलिंग अच्छी होनी चाहिए, आपको बैक ऑफिस का वर्क आना चाहिए, आपको कंप्यूटर ऑपरेट करना आना चाहिए और थोड़ी बहुत एम एस ऑफिस की नॉलेज होनी चाहिए। चौथी जॉब की तरफ बढ़ते हैं जो कि telecalling की ही है। तो दोस्तों दो ही तरह की जॉब्स आप घर बैठे कर सकते हो, तो data entry है, telecalling की। वैसे कॉलिंग में बहुत मज़ा आता है अगर आप अच्छे से करना चाहो उसे तो, क्योंकि आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स ही अच्छी होनी चाहिए। तो अब हम कंपनी प्रोफाइल की तरफ बढ़ते हैं। तो कंपनी है G O C tourism services private limited और एक्सपीरियंस जो है minimum three years maximum eight years की रिक्वायरमेंट है। सैलरी पैकेज की बात करें तो two lakh twenty thousand to five lakh fifty thousand per year. Location की बात करें तो Delhi एन सी आर। और चलिए अब जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे जो है डे शिफ्ट भी है ही रहेगी आपकी, कोई टारगेट नहीं है, आपको बस प्रोडक्ट को सेल भी नहीं करना आपको किसी प्रोडक्ट को, और आप घर बैठे काम कर सकते हो और आराम से पैसे कमा सकते हो। आठ हज़ार पर मंथ। और यहाँ पे आपकी पोजीशन रहेगी open for people in services, business and college, even retire housewife freshers जो है ज्वाइन कर सकते हैं। Training support and call support आपका चाहिए, वो ईजिली अवेलेबल रहेगा। रिक्वायरमेंट है बेसिक टाइपिंग की और आपको अच्छा मौका मिला है यहाँ पे अर्न करने का, जिसमें आप कॉलिंग भी करोगे और साथ ही थोड़ा बहुत टाइप करोगे। तो आप घर बैठे काम कर सकते हो अपने हमारे प्रोजेक्ट्स पे। सिर्फ हमें काम चाहिए, हमारे टाइम से कोई मतलब नहीं कि आप कितने घंटे का टाइम दे रहे हो, दो घंटे का, चार घंटे का। यहाँ पे कंपनी को उस चीज़ की रिक्वायरमेंट है। तो चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, हम जॉब इन्फो की बात करते हैं। तो जो जॉब फंक्शन है वो है H R, P M I R, training, marketing, M R, media planning. Industry की बात करें तो hotel, travel, tourism, airlines, hospitality. तो दोस्तों एजुकेशन की बात करें तो ग्रेजुएट हैं जो जो पोस्ट ग्रेजुएट हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ ट्वेल्थ पास हैं उनके लिए तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे अप्लाई करने के लिए। तो की स्किल्स की बात करें तो यहाँ पे आपको कॉलिंग आनी चाहिए, टाइपिंग आनी चाहिए और कंप्यूटर ऑपरेट करना आना चाहिए, इतना काफ़ी है। और data entry की थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए। तो चलिए पांचवी जॉब की बात करते हैं जो कि है data entry की। और घर बैठे आप आराम से विदाउट इन्वेस्टमेंट कमा सकते हैं अच्छी खासी income. तो कंपनी प्रोफाइल की बात करें हम, जो कंपनी है वो है C R P L India. Experience की बात करें अगर हम आगे तो मिनिमम वन ईयर और मैक्सिमम फोर ईयर्स है। लोकेशन आपकी रहेगी हरियाणा। वैसे तो आप ओवरऑल India से अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए अब आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की। तो हम ढूंढ रहे हैं data entry operator को जो Full Time पे काम कर सके और Part Time पे काम कर सके। वो उसके वो खुद पे है कि वो कितना काम कर सकता है कैंडिडेट, और वो घर बैठे कमा सकता है आराम से पच्चीस हज़ार से पचास हज़ार हर महीने। वो डिपेंड करता है उसकी परफॉर्मेंस पे। तो अब जॉब इन्फो की बात करें हम आगे तो इंडस्ट्रियल टाइप आपका रहेगा पब्लिशिंग, फंक्शनल एरिया आपका रहेगा executive assistant, front office, data entry. Job role आपका रहेगा फ्रेशर्स और जॉब टाइप रहेगा परमानेंट। और एजुकेशन की बात करें तो अगर आप ग्रेजुएट हो या फिर आप पोस्ट ग्रेजुएट हो तो भी अप्लाई कर सकते हो, और अगर आप टेंथ पास हो या ट्वेल्थ पास हो तो भी अप्लाई कर सकते हो। बस आपको data entry का काम आना चाहिए। की स्किल्स की बात करें तो आपको कंप्यूटर ऑपरेट करना आना चाहिए, बैक ऑफिस का काम रहेगा, टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए, data entry operator आप रहोगे, एम एस ऑफिस में आपको एक्सेल और वर्ड की नॉलेज होनी चाहिए। और सिर्फ इतना ही दोस्तों, क्योंकि data entry operator की जॉब में सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कि अगर आप हाउस वाइफ हो तो आपके लिए कोई स्किल्स मैटर नहीं करते, बस आपको कंप्यूटर चलाना आना चाहिए, इंटरनेट की थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए। तो ये एक आराम से कोई भी हाउस वाइफ कर सकती है या घर बैठे जो Job seekers हैं वो आराम से इन जॉब्स को कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि पांचों वीडियो आप जान ही चुके हैं। तो अगर आपको अप्लाई करना हो तो आप अप्लाई कैसे करोगे, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप उन पे लिंक पे क्लिक करके Timesjobs.com पे जा कर के अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। अदरवाइज़ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी वीडियोज़ की home based jobs की न्यू न्यू अपडेट्स मिलती रहें।